BrainiacIAS, कल की तैयारी आज से। Hi aspirant, I am Shamiya और मैं आपका स्वागत करती हूँ BrainiacIAS में। आज से हम Modern History Series start करने जा रहे हैं। तो पहले समझते हैं timeline of Modern History. Aurangzeb की डेथ के बाद इसका टाइम पीरियड माना जाता है, मतलब 707 से मॉडर्न हिस्ट्री स्टार्ट होती है। इसमें इंक्लूड है later Mughals like Bahadur Shah, Mohammad Shah Rangila, Shah Alam, Bahadur Shah Zafar etcetera. Then emerging of regional powers like Awadh, Hyderabad, Bengal, Maratha, Punjab and Mysore. क्योंकि इस टाइम पे मुगल एम्पायर काफ़ी वीक हो गया था एंड जो लोकल रूलर्स थे उन्होंने अपने आप को इंडिपेंडेंट कर लिया था। एंड आता है एडवेंट ऑफ यूरोपियंस। सबसे पहले Portuguese traveller Vasco da Gama Bharat आते हैं with the help of Abdul Majid. इनको फॉलो करते हुए आते हैं Dutches, British, Danes and French. And इन सब में ब्रिटिशर्स, जो कि एक company British East India Company बनकर आए थे, भारत के हुक्मरान बन बैठे। फिर शुरू होती है Anglo French rivalry which turns into Carnatic war. पहला वॉर होता है 1740 से लेके 48 तक। सेकेंड वॉर होता है 1749 से 1754 तक। थर्ड वॉर चलता है 1758 से 1763 तक। एंड इसके बाद फ्रेंच इंडिया से चले जाते हैं just like Dutches and Danish. अब बचते हैं सिर्फ ब्रिटिशर्स एंड ये अपना एक्सपेंशन स्टार्ट कर देते हैं इंडिया में और इंडियन पॉलिटिक्स में इंटरफेयर करने लग जाते हैं। फिर होता है बैटल ऑफ प्लासी इन 1757। इसके बाद इंडिया में ब्रिटिश राज की जड़ें मजबूत होती चली जाती हैं और शुरू होता है ब्रिटिश राज का शासन भारत में। फिर होता है बैटल ऑफ बक्सर इन 1764। इसी टाइम पीरियड पे क्या होता है कि मैसूर स्टेट जो होता है, जिसे पहले वॉरियर डायनेस्टी रूल कर रही होती है, लेकिन हैदर अली से कैप्चर कर लेते हैं और मॉडर्न डे मैसूर फाउंड करते हैं। अब 1767 में फर्स्ट एंग्लो मैसूर वॉर होता है। इसमें मराठा को निज़ाम एंड ब्रिटिशर्स ज्वाइन करते हैं against Hyder Ali and treaty of Madras sign होती है, जिसमें ब्रिटिशर्स हैदर अली को अश्योर करते हैं इन फ्यूचर अगर उन पे अटैक होता है तो ब्रिटिश उनकी मदद करेंगे। 1780 में सेकेंड एंग्लो मैसूर वॉर हुआ and British did not help Hyder Ali. 1719 में थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर होता है एंड 1799 में फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर होता है एंड टीपू सुल्तान की डेथ हो जाती है एंड वॉडियार डायनेस्टी को रीस्टेन कर दिया जाता है in Mysore and subsidiary alliance impose कर दिया जाता है।
जो कि मराठा सबसे पावरफुल किंगडम था उस टाइम, तो ब्रिटिश ने डायरेक्ट उससे छेड़छाड़ नहीं की। उन्होंने पहले वीक किंगडम्स को टारगेट किया और अपनी पावर बढ़ाई। 1775 में जैसे ही मराठा वीक होने लगे, उन्होंने मराठा पॉलिटिक्स में इंटरफेयर करना स्टार्ट कर दिया। एंड इन 1775 में एंग्लो मराठा वॉर होता है। 1803 में सेकेंड एंग्लो मराठा वॉर होता है। 1870 में थर्ड एंग्लो मराठा वॉर होता है एंड पेशवाशिप को अबॉलिश कर दिया जाता है। एंड पंजाब में after the death of Maharaja Ranjit Singh, British Punjab की पॉलिटिक्स में इंटरफेयर करने लगते हैं। 1845 में फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर हुआ एंड 1848 में सेकेंड एंग्लो सिख वॉर हुआ and Punjab state was annexed by Britishers in 1849 and Duleep Singh was sent to London on pension. Then British East India Company काफ़ी सारे एक्ट्स रिलीज करती है, जैसे Regulating Act of 1773, Pitt's India Act of 1784, Charter Act of 1793, 1813, 1833 and 1853. अब होता है major historical event 1857 War of Independence. Because of their arbitrary acts like Dalhousie's doctrine of lapse, Wellesley subsidiary alliance, regional states को सप्रेस फील हो रहा था, उनके states British East India Company annexed कर रही थी एंड काफ़ी और भी रीज़न थे। एंड 1857 की क्रांति पूरे भारत में फैल जाती है, बट ब्रिटिशर सक्सेसफुली उसे कंट्रोल कर लेते हैं। फिर उसके बाद कांग्रेस का एरा स्टार्ट होता है। कांग्रेस ए ओ ह्यूम द्वारा बनाई गई एक ऑर्गेनाइजेशन थी जो इंडियन को रिप्रेजेंट करती थी। इसके दो फेज हैं, moderate phase of freedom struggle जो कि 1885 से लेकर 1905 तक था। They rely on prayer and petition. इसके मुख्य लीडर्स हैं दादा भाई नारोजी एंड गोपाल कृष्ण गोखले। इसका सेकेंड फेज है एक्सट्रीमिस्ट फेज जो 1905 से लेकर 1915 तक चलता है। इसके लीडर्स हैं लाला लाजपत राय, विपिन चंद्र पाल, बाल गंगाधर तिलक और अरबिंदो घोष। फिर 1915 में भारत में गांधीयन एरा स्टार्ट होता है। गांधी जी के नेतृत्व में चंपारण सत्याग्रह 1917, अहमदाबाद मील स्ट्राइक 1918 और खेड़ा सत्याग्रह होते हैं। देन 1920 में होम रूल लीग और खिलाफत मूवमेंट चलता है। 1930 में आता है सिविल डिसओबीडिएंट मूवमेंट। 1942 में आता है क्विट इंडिया मूवमेंट एंड 1943 में सुभाष चंद्र बोस आज़ाद हिंद फौज का नेतृत्व करते हैं। एंड फाइनली 1947 में फ्रीडम एंड पार्टीशन। टाइमलाइन पे बेस्ड आगे के सारे लेक्चर्स होंगे। Please follow and subscribe our channel. Thank you.